दोस्तों खानपान और रेंसेंग की मामले में साउदन होने की बावजूर भी महलाए बीमार हो जाती है शास्त्रों के मुताबिक महलाओं का इस तरह बीमार रहने की वज़व वास्तुदोश होते है आज कल मौडर्यन मकारों की चाह में लोगों ने वास्त्रों शास्त्र द्वारा बताये बातों को भूला दिया है चाहे स्ती होया पुरूश उनके हर प्रकार की बिमारी में वास्तुदोश ही महदोपुर् weights का निभाते है गर में सकारत्मक और नकारत्मक उर्जया के जिम्मेदार भी यही होते हैं तो चलिए जानते हैं मैलाव के स्वस्ते पर प्रभाव डालने वाले वास्त दोश दक्षिन दिशा के दोश दक्षिन दिशा में अपना सर रखकर सोने वाली और्टों का स्वास्त सदा डिला रहेगा अगर किसी कारणवश आप सुस्ती या फिर बीमार महसुस कर रही है तो घर की उत्तर दिशा या पूरेव दिशा में जाकर बैठ जाए इन दिशाओं को सुर्य की दिशाय मानी जाती है जो आपको पूरेदर से उजय से भर देंगी दूसरी बात तोयलेट के वास्तुदोष उत्तर पूर्व दिशा में तोयलेट बनवाने से बचे इस दिशा में बातुन या शोचले बनाने से घर में वीमारी वाला माहूल बन जाता है इसका सबसे ज़्यादा आसर घर की महिलाओं की स्वास्ते पर बढ़ता है तीसरी बात भारी सामान घर के वीचों बीच किसे भी तरह का भारी सामान ना रखे जया तक हो सके घर की इस दिशा को खाली रहने दे अगर जुरत लगे तो एक संदर सा पोधा या फिर आर्टिफिशल फ्लॉर पॉर्ट रख सकते है चोटी बात रात का अंधेरा घर के रंग भी औरतों की सेहत से काफी हथ तक जुड़े होते है गर को बीमारियों से दूर रखने के लिए रात को अंधेरा करके ना सोए रात के वक्त बरामदे में हलके नेले रंग का सौफ्ट बल्म लगा कर रखने से घरवालों का स्वास्ते सदा अच्छा रहता है नेला रंग मन को शांती देता है पाच्छी बार गलत दिशा में पड़ा पानी घर के दक्षिन पस्चिम भाग में किसी भी प्रकार का पत्थर से बना पानी का टैंक, बोर्वेल या सेप्टिक टैंक उस घर में रहने वाली महिला सदे से के लिए अशुव माना जाता है इस देशा में पानी से जोड़ी कोई भी चीज रखने से घर की महिलाओ का स्वस्थ्य सदेव ढीला रहता है चटी बात, दक्षिन दिशा में बरामदा घर की दक्षिन दिशा में बरामदे का होना धर की स्त्रियों को सदा रोगी बना कर रखता है जिस वज़े से कमाय हुआ धन दवाईयों में खत्म हो सकता है और परवार को आर्तिक कश्टमेय भी डाल सकता है तो दोस्ति यह थी वो छे दोश जो आपके घर की महिलाओं को हमेशा रोगी बनाए रखते हैं इस वज़े को देखने के लिए आप सभी का धनवाग करता हूँ हमारी चानल को सब्सक्राइब करें ताके पौर भी जानकारे वाले वज़े देख सके धनवाद